ओम शांति। आज 23 जुलाई 2023 के अव्यक्त महावाक्य हैं, जिनकी ओरिजिनल डेट है 16 मार्च 1995। आज के अव्यक्त महावाक्यों में बाबा बच्चों को संतुष्टता और प्रसन्नता से संपन्न देखना चाहते हैं। सर्व प्राप्ति संपन्न आत्मा की निशानी है प्रसन्नता और संतुष्टता। बाबा जो सर्व प्राप्तियों का भंडार है, अपने सब बच्चों को देख रहे थे कि जो बाप से प्राप्तियां हुई हैं उन प्राप्तियों को इन्होंने अपना कितना बनाया है, स्वयं में कितना धारण किया है। इस धारणा करने की शक्ति से सब बच्चे नंबरवार हैं। बाबा ने तो फुल वर्षा दिया है, लेकिन सब बच्चे इसको धारण करने में, अपना बनाने में नंबरवार हैं। बाप का खजाना सो मेरा खजाना। जिस बच्चे ने सर्व प्राप्तियों को अपने में धारण किया है उसकी निशानी है सदा प्रसन्न चित्त, सदा संतुष्ट। पूछ रहे हैं बाबा कि सदा प्रसन्न चित्त रहते हो, संतुष्ट रहते हो। बाबा ने सर्व खजानों का अधिकार दिया है, लेकिन वो खजाना मेरा खजाना है। सर्व शक्तियाँ, वो शक्तियाँ मेरी शक्तियाँ हैं, ये आपकी अपनी बन जाएं, उसमें सब बच्चे नंबरवार हैं। ब्राह्मणों के लिए तो गायन है, अप्राप्त नहीं कोई वस्तु ब्राह्मणों के खजाने में। बाबा ने कहा इस समय इन प्राप्तियों को सामने रखो, मुझे बाबा से क्या-क्या मिला। जो इन प्राप्तियों को सामने रखते हैं वो सदा प्रसन्न रहते हैं, संतुष्ट रहते हैं। चलते चलते प्रसन्नता के स्थान पर प्रसन्नचित्त बन जाते हैं। क्वेश्चन मार्क बुद्धि में आता है, क्या, क्यों, कैसे, बहुत सी बातें बुद्धि में चलने लगती हैं। बाबा ने विस्तार पूर्वक समझाते हुए इसका समाधान बताया। मुख्य कारण है अप्राप्ति असंतुष्टता लाती है। अप्राप्ति को समाप्त करने का साधन है कि आप प्राप्तियों को याद करो, मुझे बाबा से क्या-क्या मिला। संतुष्ट मणि बनो। नाम मान शान चढ़ाता भी है और गिराता भी है।
कई बच्चे कहते हैं सेवा हम करते हैं, नाम दूसरों का हो जाता है। बाबा ने कहा आपका नाम तो बाबा के दिल पे लिखा हुआ है, तो आत्माओं से मान की इच्छा क्यों? बाप दादा आपको प्राप्तियों से भरपूर करते हैं, बाप दादा आपको विजय माला का मणका बनाते हैं, तो आप आत्माओं से पाने की इच्छा ना करें। सुनते हैं बाबा के मधुर बोल। मुरली का सार है सर्व प्राप्ति संपन्न आत्मा की निशानी संतुष्टता और प्रसन्नता। सर्व प्राप्ति संपन्न आत्मा की निशानी संतुष्टता और प्रसन्नता। आज सर्व प्राप्ति कराने वाले बाप दादा अपने चारों ओर के प्राप्ति संपन्न बच्चों को देख रहे हैं। सर्व प्राप्तियों के दाता संपन्न और संपूर्ण बाप के बच्चे हैं, तो हर बच्चे को बाप ने सर्व प्राप्तियों का वर्षा दिया। ऐसे नहीं किसी को दस दिया हो, किसी को बीस दिया हो, सब बच्चों को सर्व प्राप्तियों का अधिकार दिया है। सभी बच्चे फुल वर्षे के अधिकारी हैं। तो बाप दादा देख रहे हैं हर एक अधिकारी बच्चे ने अपने में प्राप्तियों का अधिकार कितना प्राप्त किया है। क्या देख रहे हैं बाबा? हर एक अधिकारी बच्चे ने अपने में प्राप्तियों का अधिकार कितना प्राप्त किया है। बाप ने सर्व दिया है। बाप को सर्वशक्तिवान व संपन्न सागर कहते हैं, लेकिन बच्चों ने उन प्राप्तियों को कहाँ तक अपना बनाया है। बाप का दिया हुआ वर्षा जब अपना बना लेते हैं तो जितना अपना बनाते हैं उतना नशा और खुशी रहती है। मेरा खजाना है। जितना अपना बनाते हैं उतना नशा और खुशी रहती है। मेरा खजाना है। दिया बाप ने अपने में धारण कर अपना बना लिया। क्या देखा? अपना बनाने में नंबरवार हो गए। बाप ने नंबर नहीं बनाए, अपने अपने धारणा की यथाशक्ति ने नंबरवार बना दिया। संपूर्ण अधिकार व सर्व प्राप्तियों से संपन्न आत्मा जो सदा अमृत वेले से रात तक प्राप्तियों के नशे व अनुभव में रहती है, उसकी निशानी क्या होगी? जो आत्मा अमृत वेले से रात तक प्राप्तियों के नशे में व अनुभव में रहती है, उसकी निशानी, प्राप्तियों की निशानी है संतुष्टता। जो सदा संतुष्ट मणि बन दूसरों को भी संतुष्टता की झलक का वाइब्रेशन फैलाते हैं, उनका चेहरा सदा प्रसन्नचित्त दिखाई देगा। प्रसन्नचित्त अर्थात सर्व प्रश्नों से परे, कोई प्रश्न नहीं, सदा प्रसन्न चित्त, क्यों, क्या, कैसे, सब समाप्त। ऐसे प्रसन्न चित्त बने हो कि अभी भी कभी-कभी कोई प्रश्न उठता है, ये क्या है, ये क्यों है, ये कैसे है, कब होगा। ये प्रश्न चाहे मन में चाहे दूसरों से उठता है, प्रसन्न चित्त हो या प्रसन्न चित्त हो, पूछ रहे हैं बाबा, आपका चित्त प्रसन्न है या मन में कोई क्वेश्चन है और आप प्रसन्न चित्त हो, या कभी प्रसन्न चित्त कभी प्रसन्न चित्त, क्या है? वैसे गायन है, अप्राप्त नहीं कोई वस्तु ब्राह्मणों के खजाने में। कौन सा गायन है? अप्राप्त नहीं कोई वस्तु ब्राह्मणों के खजाने में। ये किसका गायन है? किन ब्राह्मणों का गायन है? आपका है या दूसरे आने वाले हैं? आप ही हो ना। तो जब कोई अप्राप्ति होती है, अप्राप्ति असंतुष्टता का कारण है। अपना अनुभव देखो, कभी भी मन असंतुष्ट होता है तो कारण क्या होता है? कोई ना कोई अप्राप्ति का अनुभव करते हो तब असंतुष्टता होती है। गायन है अप्राप्त नहीं कोई वस्तु। ये अब का गायन है या विनाश के समय का? विनाश के समय संपन्न हो जाएंगे या अभी होना है? जो समझते हैं हम सदा प्रसन्नचित रहते हैं, कभी भी किसी बात में, चाहे अपने संबंध में चाहे दूसरों के संबंध में, प्रश्न नहीं उठता, सदा संतुष्ट रहते हैं। ऐसी संतुष्ट आत्माएं कितनी होंगी? बहुत है ना। अच्छा, जो समझते हैं सदा प्रसन्न रहते हैं, चाहे माया कितना भी हिलाए हम नहीं हिलते हैं। माया को हिला देते हैं, माया नमस्कार करती है, हम अंगद हैं, माया हार जाती है, हम विजयी हैं। जो ऐसे हैं वो हाथ उठाओ, ध्यान से समझेंगे बाबा क्या पूछ रहे हैं। बाबा याद कर रहे हैं उन बच्चों को जो ये समझते हैं कि हम प्रसन्न रहते हैं सदा, माया कितना भी हिलाए हम नहीं हिलते, माया को हिला देते हैं, माया नमस्कार करती है, हम अंगद हैं, माया हार जाती है, हम विजयी हैं। जो ऐसे वो हाथ उठाओ। सदा शब्द याद रखना, कभी-कभी वाले नहीं, बहुत थोड़े हैं, कोटों में कोई है। क्वेश्चन मार्क उठता तो है ना, क्वेश्चन मार्क डिक्शनरी से निकल जाए, आपके शब्दकोश से ये क्वेश्चन मार्क निकल जाए, हलचल भी ना हो। कंप्यूटर चलाते हो तो उसमें आता है ना, आपके बुद्धि रूपी कंप्यूटर में सदा फुल स्टॉप की मात्रा आए, क्वेश्चन मार्क आश्चर्य की मात्रा खत्म। इसको कहा जाता सदा प्रसन्न चित्त। ऐसा प्रसन्न चित्त औरों का भी क्वेश्चन मार्क खत्म कर देता है।
ऐसे जो सदा प्रसन्न रहता है वो दूसरों का भी क्वेश्चन मार्क ख़त्म कर देता है। नहीं तो स्वयं में अगर क्वेश्चन मार्क है तो कोई भी बात सुनेंगे, देखेंगे, कहेंगे हाँ ये तो होना चाहिए, होना नहीं चाहिए, लेकिन होता है, मैं भी समझती हूँ होना नहीं चाहिए, मिक्स हो जाएंगे। उसके प्रश्न को और अंडरलाइन कर देंगे, टेका तो दे दिया ना, हाँ ये ठीक नहीं है लेकिन होता है। तो प्रसन्न चित्त उसको नहीं किया जाता, लेकिन और ही प्रश्न को बढ़ा लिया, एडिशन हो गई। वैसे तो एक का क्वेश्चन था, अभी दो का हो गया, दो से चार का हो जाएगा। तो प्रसन्न चित्त वाइब्रेशन की बजाय प्रसन्न चित्त का वाइब्रेशन जल्दी फैलता है। हाँ ऐसा है, साथ दे दिया ना, आश्चर्य की मात्रा आ गई ना, हाँ तो फुल स्टॉप तो नहीं हुआ। चाहे अपने प्रति ये मेरे से नहीं होना चाहिए, ये मेरे को मिलना चाहिए, दूसरे को नहीं मिलना चाहिए, तो ये चाहिए चाहिए प्रसन्न चित्त बना देता है, प्रसन्न चित्त नहीं। तो सबका लक्ष्य क्या है? संतुष्ट प्रसन्न चित्त। जिसका प्रसन्न चित्त होता है उसके मन बुद्धि के व्यर्थ की गति फास्ट नहीं होगी। जो प्रसन्न चित्त है उसकी व्यर्थ की गति, मन बुद्धि के व्यर्थ की गति फास्ट नहीं होगी। सदा निर्मल, सदा निर्माण। अपने को चेक भी कर लेंगे, मैं प्रसन्न चित्त हूँ तो मेरी स्थिति निर्मल और निर्माण है। निर्माण होने के कारण सबको अपने प्रसन्न चित्त की छाया में शीतलता देंगे। कैसा भी आग समान जला हुआ हो, बहुत गर्म दिमाग का हो, लेकिन प्रसन्न चित्त के वाइब्रेशन की छाया में शीतल हो जाएगा। कमजोरी क्या आती है? वैसे ठीक चलते हो, अपनी रीति से अच्छे चलते हो, लेकिन जब संबंध संपर्क में आते हो तो दूसरे की कमजोरी देखते सुनते वर्णन करते प्रभाव में आ जाते हो। वैसे तो आप ठीक चलते हो, अच्छी रीति चलते हो, लेकिन जब संबंध संपर्क में आते हो दूसरे की कमजोरी देखते सुनते वर्णन करते उसके प्रभाव में आ जाते हो। फिर कहते हो इसने ऐसा किया ना, इसलिए मेरे से भी हो गया, इसने कहा ना तब मैंने कहा, उसने पचास बार कहा, मैंने एक बार कहा। फिर बाप के आगे बहुत मीठी मीठी बातें रखते हैं, कहते बाबा आप समझो ना, इतना सहन कहाँ तक करेंगे, फिर भी पुरुषार्थी है ना तो थोड़ा तो आएगा। बाप को भी समझाने लगते हैं। यहाँ जो निमित्त हैं उनको बहुत कथाएं सुनाते हैं, ऐसा था ना, ऐसा था ना, ऐसा था ना, ऐसे ऐसे की माला जपते हैं। जो निमित्त हैं उनके सामने बहुत सारी कथाएं सुनाते हैं कि ऐसा था ना, ऐसा था ना। बाप दादा सदा इशारा देते हैं, ऐसी बातें दो अक्षर में वर्णन करो, लंबा वर्णन नहीं करो, क्योंकि व्यर्थ बातें बहुत चटपटी होती हैं, मज़ेदार लगती हैं। जैसे खाने में भी खट्टी मुट्ठी चीज़ तो अच्छी लगेगी ना, और फीकी सादी हो तो कहेंगे ये तो खाते ही रहते हैं। तो व्यर्थ की बातें, व्यर्थ चिंतन सुनना, बोलना और करना, इसमें चलते चलते इंटरेस्ट बढ़ जाता है। फिर सोचते मैं तो नहीं चाहती थी, लेकिन उसने सुनाया ना, तो मैंने कहा अच्छा उसका सुन लें, दिल हल्की कर दें, दिल खाली कर दें। उसकी तो दिल खाली हो गई और आपने अपनी दिल भर ली। तो थोड़ा थोड़ा दिल में भरते भरते फिर वो संस्कार बन जाता है। जब संस्कार बन जाता है तो महसूस ही नहीं होता कि ये रॉन्ग है। ये व्यर्थ संस्कार बुद्धि के निर्णय को ख़त्म कर देता है। इसलिए सबसे सहज संतुष्ट रहने की विधि है, सदा अपने सामने कोई ना कोई विशेष प्राप्ति को रखो, क्योंकि प्राप्ति कभी भूलती नहीं। ज्ञान के पॉइंट्स भूल सकती हैं, लेकिन कोई भी प्राप्ति भूलती नहीं। बाबा से क्या-क्या मिला, कितना मिला, वैरायटी पसंद आती है ना, एक जैसा पसंद नहीं होता। तो आप अपनी प्राप्तियों को देखो, ज्ञान के खजाने की प्राप्ति कितनी है, योग से शक्तियों की प्राप्ति कितनी है। एक एक सब्जेक्ट को देखो, ज्ञान के खजाने से प्राप्ति कितनी है, योग से शक्तियों की प्राप्ति कितनी है, दिव्य गुणों की प्राप्तियां कितनी हैं, प्रैक्टिकल नशे में खुशी में रहने की प्राप्तियां कितनी हैं। बहुत लिस्ट है ना, पहले भी सुनाया था। कभी कोई कभी कोई गुण की प्राप्ति को सामने रखते हुए संतुष्ट रहो, क्योंकि एक गुण भी अपनाया तो जैसे विकारों का आपस में गहरा संबंध है, अगर बाहर के रूप से इमर्ज रीति से क्रोध है, आंतरिक चेक करो तो क्रोध के साथ लोभ और अहंकार होता ही है। ये सब आपस में साथी हैं, कोई इमर्ज रूप में होते हैं, कोई मर्ज रूप में होते हैं। तो गुण भी जो हैं उनका भी आपस में संबंध है। इमर्ज एक गुण को रखो, दूसरे गुण भी उसके साथ ही मर्ज रूप में होते हैं। तो रोज कोई ना कोई प्राप्ति स्वरूप का अनुभव अवश्य करो। अगर प्राप्ति इमर्ज रूप में होगी तो प्राप्ति के आगे अप्राप्ति खत्म हो जाएगी और सदा संतुष्ट रहेंगे। वैसे भी देखो, दुनिया में मुख्य प्राप्ति सब क्या चाहते हैं? हर एक चाहता है अपना नाम अच्छा हो, दूसरा मान और तीसरा शान। हर एक क्या चाहता है? नाम, मान और शान। नाम, मान, शान से प्राप्त करना चाहते हैं। आप भी क्या चाहते हो? आप भी तो यही चाहते हो ना, हद का नहीं बेहद का। तो दुनिया वाले हद के नाम के पिछाड़ी दौड़ते हैं। आपका नाम विश्व में जितना ऊंचा है उतना और किसी का है। अब बाबा नाम को स्पष्ट कर रहे हैं, नाम चाहिए ना, हद का या बेहद का। आपका नाम कितना ऊंचा है? बाबा ने कहा कितना है, कितना ऊंचा है और किसका है। आप देखो अपने नाम को, सबसे नाम की विशेषता ये है, आपका नाम कौन जपता है? स्वयं भगवान आपका नाम जपता है। इससे बड़ा नाम क्या होगा? आपके नाम से अभी लास्ट जन्म में भी अनेक आत्माएं अपना शरीर निर्वाह चला रही हैं। आप ब्राह्मण हो ना, तो ब्राह्मणों के नाम से आज भी नामधारी ब्राह्मण कितना कमा रहे हैं। अभी तक नामधारी ब्राह्मण भी कितने ऊंचे गाए जाते हैं। तो आपके नाम की कितनी महिमा है। इतना श्रेष्ठ नाम आपका हो गया, इसलिए हद के नाम के पीछे नहीं जाओ। मेरा नाम कभी किसी में लेते ही नहीं, मेरा नाम सदा पीछे रहता है। सेवा मैं करती हूँ, नाम दूसरे का हो जाता है। तो हद के नाम के पीछे नहीं जाओ। बाप के दिल में आपका नाम सदा श्रेष्ठ है। जब बाप के दिल में नाम हो गया तो कोई सेवा या कोई प्रोग्राम में या कोई भी बातों में आपका नाम नहीं भी आया तो क्या हुआ? बाप के पास तो है ना। जैसे भक्ति मार्ग में हनुमान का चित्र दिखाते हैं, उसके दिल में क्या था? हनुमान के दिल में क्या था? श्री राम था। और बाप के दिल में क्या है? बच्चे। तो बच्चों में आप हो या नहीं हो, सभी का नाम है, देखा है पक्का। कभी मिस हो गया तो आप सबका नाम है ना, तो नाम के पीछे क्यों पड़ते हो? क्योंकि मेजॉरिटी यही नाम मानशान गिराता भी है और नाम मानशान चढ़ाता भी है। तो प्राप्ति के रूप में देखो, अगर मानो कोई कारण से आपका नाम गुप्त है, आप समझते हो मेरा नाम होना चाहिए, यथार्थ है, फिर भी अगर किसी आत्मा से हिसाब किताब के कारण या उसके संस्कार के कारण आपका नाम नहीं होता, आप राइट हो वो रॉन्ग है, फिर भी उसका नाम होता है, आपका नहीं, तो विजयमाला में आपका नाम निश्चित है। यहाँ पर भले आपका नाम नहीं हुआ, विजयमाला में आपका नाम निश्चित है, इसलिए इसकी भी परवाह नहीं करो। इस रूप में माया ज़्यादा आती है, इसलिए अभी गलती से नाम मिस हो भी गया कोई हर्जा नहीं, लेकिन विजयमाला में आपका नाम मिस नहीं हो सकता। पहले आपका नाम होगा। तो अपने नाम की महिमा याद रखो, मेरा नाम बाबा के दिल पर है, विजयमाला में है, अंत तक मेरा नाम सेवा कर रहा है। अच्छे से नोट कर लेंगे डायरी में, अपने को याद दिलाते रहेंगे, मेरा नाम बाबा के दिल पर है, विजयमाला में है, अंत तक मेरा नाम सेवा कर रहा है। आपका मान कितना है, भगवान ने भी आपको अपने से आगे रखा, पहले बच्चे, तो स्वयं बाप ने मान दे दिया। कितना आपका मान है, आपका प्रूफ देखो, जड़ चित्र आपका प्रूफ है। जड़ चित्रों का भी लास्ट जन्म तक कितना मान है, चाहे जाने ना जाने, कोई भी देवी देवता का चित्र होगा तो कितने मान से उसको देखते हैं।
सबसे श्रेष्ठ मान अब तक आपके चित्रों का भी है, ये प्रूफ है। जब आपके चित्र ही इतने माननीय पूजनीय हैं तो जिसका मान रखा जाता है उसको पूजनीय माना जाता है। हमेशा कहते हैं ना, ये हमारे पूजनीय हैं, पूज्य हैं, तो प्रैक्टिकल प्रूफ है। आपके जड़ चित्रों का भी मान है तो चैतन्य में है तभी तो चित्रों का भी मान है ना। अगर चैतन्य में मान नहीं होता तो चित्रों को कैसे मिलता। बाबा तो सदा कहते हैं पहले बच्चे, बच्चे डबल पूजे जाते हैं, बाप सिंगल पूजे जाते हैं। तो आपका मान बाप से ज़्यादा हुआ, इतना श्रेष्ठ मान मिल गया। तो जब भी कोई हद के मन की मान की बात आए तो सोचना आत्माओं का मान क्या करेगा। जब परमात्मा का मान मिल गया, ऐसे नहीं सोचो हम इतना कुछ करते हैं फिर भी मान नहीं देते हैं, पूछते ही नहीं, ये सोचना व्यर्थ है। क्योंकि जितना आप हद के मान के पीछे दौड़ लगाएंगे तो हद की कोई भी चीज़ परछाई के समान है। परछाई के पीछे पड़ने से कभी परछाई मिलती है कि और आगे बढ़ती है? परछाई को पकड़ने चलो, क्या उसे पकड़ा जा सकता है या और आगे दौड़ती है? तो ये हद का मान, हद का नाम, ये परछाई है, माया के धूप में दिखाई देती है, लेकिन है कुछ भी नहीं। तो नाम भी आपको मिल गया, मान भी आपको मिला हुआ है, तो शान कितना है। अपने एक एक शान को याद करो और किसने शान में बिठाया? बाप ने बिठाया। बाप के दिल तख्त नशीन है, सबसे बड़े ते बड़ी शान राज्य पद है ना। तो आपका ताज तख्त मिल गया ना, जो परमात्मा के तख्त नशीन है, इससे बड़ी शान क्या है। कभी-कभी निर्णय करने में एक छोटी सी गलती करते हो। जो रियल शान है, रूहानी शान है, वो कभी भी अभिमान की फीलिंग नहीं देगी। जो रूहानी शान है वो कभी भी अभिमान की फीलिंग नहीं देगा। तो कभी-कभी क्या करते हो, होता अभिमान है, सोच, सोचते हो कि ये शान तो अपनी रखनी चाहिए, इतनी शान तो रखनी चाहिए, शान में रहना अच्छा होता है, लेकिन ये शान है या अभिमान है उसको अच्छी तरह से चेक कर लो। ये शान है या अभिमान है उसको चेक कर लो। कभी-कभी अभिमान को ही शान समझ लेते हो, फिर निर्माण नहीं होते। आप अपनी शान को रियल समझते हो, दूसरे समझते हैं ये अभिमान है, तो थोड़ा भी कुछ कह देंगे तो आपको अपमान लगेगा। अभिमान वाले को अपमान जल्दी फील होगा।
थोड़ा भी किसने हंसी में कुछ कह दिया तो अपमान लगेगा, ये अभिमान की निशानी है। सोचेंगे नहीं मैं तो ऐसा हूँ नहीं, ऐसे थोड़े कहना चाहिए। तो निर्णय ठीक करो। उस समय निर्णय में कमी कर लेते हो, यथार्थ की बजाय मिक्स होता है और आप उसको यथार्थ समझ लेते हो। तो कहने में आता है हैं बहुत अच्छे, लेकिन बोलचाल उठना बैठना जो है ना वो अभिमान का लगता है। ये भी किसी ने कहा तो अपमान की फीलिंग आ जाएगी। अगर किसी ने कहा है बहुत अच्छे, लेकिन उठने बैठने से अभिमान की महसूसता आती है, तो किसी ने कहा तो अपमान की फीलिंग आ जाएगी। तो स्वमान और अभिमान के अंतर को भी चेक करो। स्वमान कितना बड़ा है, शान कितनी बड़ी है, उस बेहद के नाम मान शान को इमर्ज रूप में देखो, मर्ज नहीं इमर्ज करो। जैसे याद में कभी-कभी अलबेलापन आ जाता है तो कहते हैं हम हैं ही बाप के, याद क्या करें, लेकिन इमर्ज संकल्प से प्राप्ति का अनुभव होता है। ऐसे हर धारणा में अलर्ट रहो, अलबेले नहीं बनो, क्योंकि समय समीप आ रहा है और समय समीप क्या सूचना दे रहा है, समान बनो, संपन्न बनो। तो समय की चैलेंज को देखो, सर्व प्राप्तियों से संपन्न बनो। अच्छा, चारों ओर के सदा सर्व प्राप्ति स्वरूप आत्माएं, सदा संतुष्ट, सदा प्रसन्नचित रहने वाली श्रेष्ठ आत्माएं, सदा स्वयं को श्रेष्ठ नाम मान शान के अधिकारी अनुभव करने वाली समीप आत्माएं, सदा सबको संतुष्टता के वाइब्रेशन की लाइट माइट देने वाली प्रसन्न चित्त आत्माओं को बाप दादा का याद प्यार और नमस्ते। रूहानी बच्चों की रूहानी बाप दादा को याद प्यार, नमस्ते, गुड मॉर्निंग, शुक्रिया बाबा, शुक्रिया। वरदान है हर सेकंड स्वयं को भरपूर अनुभव कर सदा सेफ रहने वाले स्मृति सो समर्थ स्वरूप भव। हर सेकंड स्वयं को भरपूर अनुभव कर सदा सेफ रहने वाले स्मृति सो समर्थ स्वरूप भव। बाप दादा द्वारा संगम युग पे जो भी खजाने मिले हैं उनसे स्वयं को भरपूर रखो। जितना भरपूर उतना हलचल नहीं, भरपूर चीज़ में दूसरी कोई चीज़ आ नहीं सकती। ऐसे नहीं कह सकते कि सहन शक्ति व शांति की शक्ति नहीं, थोड़ा क्रोध या आवेश आ जाता है। कोई दुश्मन जबरदस्ती तब आता है जब अलबेलापन है या डबल लॉक नहीं है। याद और सेवा का डबल लॉक लगा दो, स्मृति स्वरूप रहो तो समर्थ बन जाएंगे, सेफ रहेंगे। याद और सेवा का डबल लॉक लगा दो तो स्मृति स्वरूप रहेंगे, समर्थ बन जाएंगे, सेफ रहेंगे। स्लोगन है, विश्व का नव निर्माण करने के लिए अपनी स्थिति निर्माणचित्त बनाओ।
विश्व का नवनिर्माण करने के लिए अपनी स्थिति निर्मांचित बनाओ। आज सब प्राप्तियों को इमर्ज रखेंगे, याद रखेंगे, मैं सदा प्रसन्न चित्त संतुष्ट मणि आत्मा हूँ। एकाग्र हो जाएं, बाबा को सम्मुख देखें। सर्व प्राप्तियों के भंडार बाबा मुझे भी सर्व प्राप्तियां करा रहे हैं। बाबा ने मुझे हर खजाने से भरपूर किया है। ज्ञान का खजाना, याद का खजाना, दिव्य गुणों का खजाना, खुशी का खजाना। मैं सर्व प्राप्तियों से संपन्न संतुष्ट मणि हूँ। अप्राप्त नहीं कोई वस्तु हम ब्राह्मणों के खजाने में। बाबा ने मुझे सब प्राप्तियों से माला माल बनाया। अपने मस्तक से संतुष्टता का प्रकाश दूर दूर तक फैलता देखे। शुक्रिया बाबा, आपने मुझे सब प्राप्तियों से भरपूर किया, संतुष्ट मणि बनाया, सदा प्रसन्न रहना सिखाया। आपका शुक्रिया। ओम शांति शांति।